हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे Tulsi plant के बारे में। Tulsi plant में हम दो तुलसी की बात करेंगे, एक तो Ram tulsi, दूसरी हमारी कृष्णा tulsi. तो पहली जो Ram tulsi होती है उसको वाइट तुलसी भी कहा जाता है और जो कृष्णा tulsi होता है उसको ब्लैक तुलसी भी कहा जाता है। और इसमें आज हम लोग जानेंगे कि इसमें क्या-क्या मेजर डिफरेंसेस होते हैं और आपको कौन सी तुलसी घर में लगानी चाहिए, कौन सी नहीं लगानी चाहिए। तो चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, पह-, सबसे पहला जो इसमें डिफरेंस आता है वो आता है पत्तियों के कलर का। पत्तियों के कलर का जो ये पत्तियों का कलर होता है, जो हमारी ये कृष्णा tulsi है इसमें पर्पल कलर पाया जाता है और जो हमारी Ram tulsi होता है उसका कलर एकदम ग्रीन होता है। ये, ये आप देख सकते हैं पूरा ग्रीन है और इसका कलर हल्का पर्पल कलर का होता है। तो इसका मेजर डिफरेंस पहला यही है। सेकंड जो हमारा, जो हमारा आता है वो आता है इसकी जो सुगंध होती है उसको लेकर। जो हमारी कृष्णा tulsi होती है ये वाली, उसमें जो है सुगंध ज़्यादा होती है, ज़्यादा मात्रा में आती है। और ये जो हमारी Ram tulsi है इसमें हल्की सी मीठी सी खुशबू आती है और ये कम बहुत कम आती है इसमें खुशबू। और जो हमारी ये कृष्णा tulsi है इसमें खुशबू ज़्यादा मात्रा में आती है और इसकी जो सुगंध आती है वो तीक्ष्ण होती है, यानी ज़्यादा होती है। अगला जो हमारा डिफरेंस है वो है कि अगर आप इसको टेस्ट का, इसका टेस्ट का अगला डिफरेंस है कि अगर आप Ram tulsi को चबाते हैं मुंह से तो आपको बहुत ज़्यादा फ्लेवर नहीं मिलेगा, हल्की सी ठंडक महसूस होगी, बहुत ही हल्की सी, और ज़्यादा फ्लेवर नहीं मिलता है। अगर आप कृष्णा tulsi को खाते हैं तो इसमें आपको ज़्यादा ठंडक महसूस होगी और इसमें जो है इसकी प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है। इसमें आपको टेस्ट बहुत ही फ्लेवरी लगेगा और तीखा भी लगेगा, जैसे कि आपने काली मिर्च या फिर लौंग खा ली हो, उस तरह से आपको इसके फ्लेवर देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं अपनी जो हमारी तुलसी के मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में। क्या प्रॉपर्टी होती हैं कृष्णा tulsi में, क्या प्रॉपर्टी होती हैं Ram tulsi में, तो और आपको कौन सी तुलसी खानी चाहिए और कौन सी तुलसी नहीं खानी चाहिए। हमारी जो आयुर्वेदिक पद्धति है उसमें हमारी तुलसी को बहुत ही महत्व दिया गया है, तो इस वजह से ज़्यादा इसमें डिफरेंस तो नहीं होता है, फिर भी जो भी डिफरेंस होता है वो आपको जानना चाहिए क्या-क्या इसमें डिफरेंस होते हैं। और ये अगर बात करें, बात करें इनके डिफरेंस की, तो आप लोग जानते ही होंगे कि हर एक प्लांट की, हर एक आयुर्वेदिक की अपनी अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, अपनी अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, यानी कि अपनी अपनी एक तासीर होती है। वैसे ही हमारी Tulsi plant की भी एक तासीर है। हमारी जो कृष्णा tulsi होती है वो गर्म गर्म तासीर की होती है और जो राम tulsi होती है वो ठंडी तासीर की होती है। तो इसका आप क्या करें, तो इसके लिए आपको करना होगा कि आप जब भी गर्मियों के सीज़न में अगर आप कोई काढ़ा बना रहे हैं या आप खा रहे हैं तो आप राम tulsi को प्रेफर करिए। भी आप सर्दियों में यूज करना चाहते हैं tulsi का तो आप प्रेफर करिए कृष्णा tulsi को, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है। तो आप लोग दोनों में से किसी एक को प्रीफर कर सकते हैं। और कुछ यही डिफरेंस थे इन दोनों में। और अब बात कर लेते हैं कुछ और क्वेश्चन के बारे में। आप में से कई लोग जानना चाहते होंगे कि हम कृष्णा tulsi और राम tulsi में से कौन सी अपने घर में लगा सकते हैं और कौन सी हमें लगानी चाहिए। तो मैं जो प्रेफर करूँगा, आप दो आप दोनों ही प्लांट लगा सकते हैं। आपके पास अगर जगह पर्याप्त नहीं है तो आप या तो पॉट में लगा रहे हैं तो एक पॉट में दोनों प्लांट भी लगा सकते हैं, नहीं तो अगर आप एक प्लांट लगाना चाहते हैं तो आप कृष्णा tulsi को प्रेफर कीजिए, क्योंकि जो इसकी स्मेल होती है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और साथ ही साथ ये इसमें ज़्यादा खुशबू होती है। और अगर आपके पास जगह ज़्यादा मात्रा में है तो आप दोनों ही तरह के प्लांट कृष्णा tulsi और जो हमारी राम tulsi है दोनों को ही प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि इसको आप घर के चारों तरफ लगाएंगे तो आपके यहाँ बहुत ही खुशबू आएगी और वातावरण बहुत ही शुद्ध रहेगा। तो आप दोनों ही प्लांट लगा सकते हैं। और अगर आप फिर भी अगर एक ही प्लांट चूज करना चाहते हैं तो कृष्णा tulsi को आप प्रीफर कर सकते हैं। हालांकि कृष्णा tulsi की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, तो गर्मियों में इसकी मात्रा नहीं लेनी है ज़्यादा, और सर्दियों के मौसम में आप इसको पर्याप्त मात्रा में यूज कर सकते हैं। तो आप इसको लगाइए। और इसका इसका एक और बेनिफिट है कि आप अगर इसको घर के आसपास लगा देते हैं तो आपके यहाँ मच्छर की जो तादाद होती है वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि tulsi के आसपास जल्दी से मच्छर नहीं रहते हैं और ये इतनी अच्छी खुशबू निकलती है तो मच्छर इसके पास नहीं रुकते हैं। तो आप अगर हो सके तो अपने घर के चारों तरफ ज़रूर लगाएं प्लांट। आप दोनों ही प्लांट लगा सकते हैं, कृष्णा tulsi और राम tulsi दोनों का ही। आप मेरे यहाँ जो देख सकते हैं पूरे में ही कृष्णा tulsi लगी हुई है। ये आप देख सकते हैं पूरे में कृष्णा tulsi लगी हुई है। और एक दो दो चार प्लांट हमारे यहाँ भी छोटे छोटे भी हैं। एक ये रहा राम tulsi का और एक ये रहा, ये राम tulsi के हैं। तो आप आप भी इसी तरह लगा सकते हैं और इसे ज़्यादा केयर की भी आवश्यकता नहीं होती है। पर आपको ये ध्यान रखना होगा कि जब जहाँ पर भी आप इनको लगा रहे हैं वहाँ पर जो सॉइल, जो भी सॉइल होती है वो नाले आले की ना हो, नाला वगैरह की।
और आप खेत से डाल सकते हैं इसको लाकर खेत से या Garden से, तो बहुत ही अच्छी तरीके से चल भी जाता है। अब बात कर लेते हैं, कई लोगों का ये सवाल होता है कि जो लोग Vastu पर ज़्यादा भरोसा करते हैं उनके लिए मैं बता दूं कि कई सारे लोग पूछते हैं कि हमें किस डायरेक्शन में इसको लगाना चाहिए। तो वैसे तो इसका कोई डायरेक्शन नहीं है, क्योंकि ये आयुर्वेदिक प्लांट है, सकते हैं किसी भी डायरेक्शन में, क्योंकि ये मेडिसिनल प्लांट है तो इसको कोई ज़्यादा Vastu का ध्यान नहीं रखना पड़ता है। फिर भी जो लोग Vastu पर भरोसा करते हैं और Vastu को मानते हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आप नॉर्थ ईस्ट में इस प्लांट को लगाइए, वहाँ पर अच्छी सनलाइट भी मिलेगी और अच्छे से प्लांट ग्रो भी करेगा। तो यही कुछ आपके मेजर डिफरेंस थे और बताया आपको कि कौन-कौन से आप इन दोनों में से कौन सा प्लांट लगा सकते हैं और कौन सा प्लांट नहीं लगा सकते हैं और किसमें ज़्यादा मेडिसिनल गुण पाए जाते हैं। तो यही कुछ डिफरेंसेस थे। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें। और कोई भी आपका अगर डाउट हो, क्वेश्चन हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.